हाँ तो यार कैसे हो, उम्मीद है कि आप लोग बढ़िया होंगे। और देखो इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक नई मूवी के बारे में जो फाइनली रिलीज हो गई है थिएटर में, जिसका नाम होने वाला है king of kotha. और इसी करेंगे रिव्यू पर इस इंट्रो के बाद। तो देखो अगर स्टार्ट कर ले कहानी से तो स्टोरी फोकस कर दे एक ऐसे कैरेक्टर पे जिसको एक दूसरा कैरेक्टर मतलब एक तरीके से इंसल्ट करता है और वो कैरेक्टर उठ के एक बहुत ही पुरानी गैंगस्टर को लाने को फैसला करता है अब एक रीजन के वजह से। अब देखो मैं किसी का मतलब फाइनली बोल के स्पॉइलर नहीं देना चाहता हूँ, क्योंकि अगर बताऊंगा पूरी तरीके से स्टोरी तो मज़ा खराब होगा और इसी वजह से इसके बारे में ज़्यादा स्टोरी नहीं बता रहा हूँ। बेसिकली जान लो स्टोरी फोकस करने वाली है एक रिवेंज ड्रामा के ऊपर, साथ में एक गैंगस्टर ड्रामा के ऊपर। अब अगर आपको पूरी तरीके से स्टोरी को जानना है, देखना है, तो आपको मूवी को देखना पड़ेगा जो मिल जाएगी थिएटर में। पर अगर आप ये बात सुन के देखने प्लान कर रहे हो, जाने के बारे में सोच रहे हो, दो मिनट पहले वीडियो में रुक जाओ, पहले सुन लो कहानी कैसे लगने वाली है, स्क्रीन प्ले कैसे है, बैकग्राउंड स्कोर कैसा है, प्लस पूरी की पूरी मूवी कैसी है। तो देखो अगर मुझे मूवी के बारे में बोलना हो तो यार मुझे मूवी यार वन टाइम वॉच लगी। मतलब जिस तरीके जो विजुअल्स हैं, जो स्टोरी राइटिंग है और जिस तरीके से प्रेजेंट किया गया है, वो चीज़ें काफ़ी हद तक यार ऑडियंस के फेवर में काम करने वाली हैं। हाँ मैं इसको कंपेयर तो नहीं करूंगा केजीएफ और पुष्पा से, क्योंकि देखो वो जो मूवीज़ थी वो अलग है और ये अलग है। ये एक सॉफ्ट पॉइंट के साथ चलती है, एक ऐसे कैरेक्टर की स्टोरी दिखा रही है जो किसी रीजन से सब चीज़ छोड़ चुका है और उसके बाद लगभग एक दशक बाद, लगभग दस साल बाद वो रिटर्न कर रहा है उस चीज़ में। और जब वो रिटर्न करता है, जो उसका पूरा लुक निकल के आता है, भाई मज़ा आ गया देख के, खासतौर पर उस लुक में dulquer salmaan को, क्योंकि जिस तरीके से उनका पूरा स्क्रीन प्रेजेंस था, जिस तरीके से उनके कैरेक्टर को लिखा गया है, वो चीज़ आपको लाजवाब लगने वाली है, पसंद आने वाली है और गारंटी से आने वाली है। फिर उनसे पहले भी जिस तरीके से हर कैरेक्टर्स को एक हाइप दिया गया, जिस तरीके से प्रेजेंट किया गया है, जो कैरेक्टर राइटिंग है, मतलब ये होता है ना कैरेक्टर को बिल्डअप दे दो अच्छा और उसके बाद रखो उसको, तो ऑडियंस अपने आप ही कनेक्ट कर जाएगी। और वो चीज़ है इस मूवी में और इस कैरेक्टर ने इसको बाखूबी संभाला है। लगभग आप ज़्यादातर कैरेक्टर से कनेक्ट करते हो और इस तरीके से एक्टर निकल के आते रहेंगे, आपका दिल जीतते रहेंगे। आप बहुत सारे कैरेक्टर से कनेक्ट रहते हो लास्ट तक। फिर बात करना इंटरवल वाले सीन के बारे में, तो वो चीज़ यार बहुत ज़्यादा अच्छी है। एक अच्छी मतलब पॉइंट पे ख़त्म होता है पूरा इंटरवल, जिससे आप सेकंड हाफ का इंतजार खुद ही करोगे, ज़रूर करोगे। अब देखो मैं थोड़ा जल्दी बोल गया, मुझे बात करना चाहिए स्क्रीन प्ले के बारे में। तो देखो चाहे फर्स्ट हाफ हो या सेकंड हाफ हो, दोनों ही आपको अच्छे लगने वाले हैं, कहीं बोर नहीं करने वाली है मूवी, लेंथ ही नहीं लगने वाली है। हाँ ये नहीं है कि बहुत बड़े बड़े सीक्वेंस देखने को मिलेंगे एक्शन सीक्वेंस में, पर जिस तरीके से एक्शन सीक्वेंस देखने को मिलते हैं एक अच्छी एडिटिंग के साथ में, वो चीज़ भी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है, गारंटी से आने वाली है। उस कैरेक्टर की जिस तरीके से लाइफ को दिखाया जाता है वो चीज़ भी काफ़ी हद तक आपको पसंद आएगी। एक स्टोरी की जिस तरीके से एक स्टोरी को जिस तरीके से प्रेजेंट किया गया है वो चीज़ भी आपको अच्छी लगेगी, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। पूरा जो क्लाइमैक्स निकल के आएगा, मज़ा आएगा देख के। बहुत टाइम बाद एक मलयालम मूवी में एक ऐसे मास टच के साथ में एक्शन सीन देखने को मिला और मानना पड़ेगा एक मतलब मलयालम सिनेमा को देख के लगता है ना कि वो लोग एक रियलिस्टिक टच के साथ मूवी बनाते हैं। इसको जाके देखो, एक पूरी तरीके से out and out mass movie लगती है और मज़ा आता है देख के।
फिर आ जाती है बात बीजीएम के बारे में, तो बीजीएम मेरे को ठीक लगा, पसंद आया, बहुत ज़्यादा अच्छा तो नहीं लगा पर ठीक है, मूवी काम चल जाता है। अब उसके बाद बात करें एक्टिंग के बारे में, तो देखो यार चाहे dulquer salmaan हो या इनसे अलग जो एक्टर्स देखने को मिली वो हो, या जो पुलिस वाला कैरेक्टर है वो हो, या और जो एक्टर देखने को मिलते हैं, उन सब का काम मेरे हिसाब से यार काफ़ी हद तक अच्छा था, पसंद आया। dulquer salmaan ने जिस तरीके से स्क्रीन प्रेजेंस दी है उसके लिए उनकी तारीफ बनती है। दोनों ही कैरेक्टर में बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा दोनों ही लुक आपको पसंद आएंगे, गारंटी से आएंगे। तो देखो अगर ओवरऑल बात करना हो तो मज़ा आया मूवी को देख के, इंजॉय किया मैंने, इंटरटेन हुआ, कुछ नया देखने को मिला मलयालम सिनेमा की तरफ से, और एक तरीके से पूरी मास मूवी को बनाया गया एक अच्छे से प्लॉट के साथ में और एक अच्छे से ट्विस्ट के साथ में, वो चीज़ भी आपको काफ़ी हद तक अच्छी लगने वाली है, मज़ा आता है। लास्ट में जो पूरा फाइट सीक्वेंस है वो भी काफ़ी हद तक ठीक लगेगा, पसंद आएगा। उससे पहले भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको अच्छी लगने वाली है और मज़ा आता है देख के। ओवरऑल पूरी मूवी आपको बोर नहीं करेगी, आपका पैसा वसूल करेगी, इंजॉय करोगे देख के। तो एक बार जाओ देखो, एंजॉय करो। बाकी बड़ी बड़ी मूवी से कंपेयर मत करना, कहीं सोचो कि यार केजीएफ से कंपेयर करो उस, उस लेवल की है या पुष्पा जैसी है, भाई ये अपनी अलग है, तो इसको एक नए मूवी के जैसे देखना, एंजॉय करोगे, पक्का करोगे। तो फिर जाओ देखो, एंजॉय करो। और अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। जल्दी मिलते हैं हम एक नए रिव्यू के साथ में।